तो यार हमारे पास एक spring boot का प्रोजेक्ट है और फ्रंट एंड से हमें रिक्वेस्ट आई है कि हम एक एपीआई बना दें और उस एपीआई की हेल्प से हम इमेज को अपलोड कर पाएँ। इमेज हो सकती है, कोई भी फाइल हो सकती है, कोई वीडियो हो सकती है, लेकिन वो फाइल कैसे हम अपलोड कराएंगे, तो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि कैसे हम spring boot की हेल्प से एक एपीआई बना सकते हैं एंड वो एपीआई इमेज को एक्सेप्ट कर रही हो, लेकिन इमेज की जगह पे आप वीडियो या फिर कोई भी मल्टीमीडिया फाइल भेज सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इस तरीका सेम होगा। एक बार जब रिक्वेस्ट में इमेज आ चुकी है उसके बाद हम कैसे अपने सर्वर, सर्वर पे इसको स्टोर करा सकते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे यह है कि यहाँ पे कई अप्रोचेस फॉलो होती है और हम लोग कौन सा अप्रोच यूज़ करेंगे ये पहले मैं बता दूँ, उसके बाद प्रैक्टिकल तो हम लोग करने वाले हैं। तो हम लोग यूज़ करेंगे cloudinary सर्वर। जी हाँ गाइस, हम लोग cloudinary सर्विस का यूज़ करेंगे ये काम करने के लिए। वेब का जितना भी कह सकते हो, वेब एप्लीकेशन जितने बनते हैं वो सब आर्किटेक्चर फॉलो करते हैं। कौन सा कौन सा क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर फॉलो करते हैं। तो एक बार मैं आपको बता ही देता हूँ भाई, हमारे पास एक क्लाइंट है, so let's create one client. तो ये सपोज हमारे पास क्लाइंट है एंड ऑब्वियसली बात है क्लाइंट रिक्वेस्ट करेगा। अब क्लाइंट, तो यार क्लाइंट का जो एप्लीकेशन है वो सिंपल रिएक्ट एप्लीकेशन हो सकता है, एंगुलर एप्लीकेशन हो सकता है, या फिर कोई मोबाइल एप्लीकेशन हो सकता है, इतना तो आप लोगों को पता ही होगा, ठीक है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, हमारे पास एक बड़ा सा सर्वर है, ठीक है। सर्वर मीन्स हमारे पास एक और एप्लीकेशन है, तो मैं ऐसे इसको बना देता हूँ, this is actually a server. तो ये सर्वर है हमारे पास। अब क्या है कि हमें एपीआई बनानी है कि भाई क्लाइंट जो है, क्लाइंट सबसे पहले मैं बता दूं, लेट्स सपोज क्लाइंट है एंगुलर एप्लीकेशन, क्लाइंट है हमारा एंगुलर एप्लीकेशन। तो ये जो एंगुलर एप्लीकेशन है गाइस, वो रिक्वेस्ट करेगा यहाँ पे हमारे सर्वर को रिक्वेस्ट करेगा। बट इंपॉर्टेंट बात यह है कि इस रिक्वेस्ट में हमारे एक इमेज भी भेजनी है, आईएमजी भेजनी है, एंड ये रिक्वेस्ट जाएगी सर्वर पे यहाँ पे। तो गाइस रिक्वेस्ट को प्रोसेस किया जाएगा, यहाँ पे इमेज को सेव किया जाएगा भाई सर्वर पे, सर्वर पे यहाँ पे फोल्डर बना के सेव किया जाएगा या कैसे भी सेव कर सकते हैं। देन जब ये सारा काम हो गया उसके बाद और रिस्पॉन्स भेज दिया जाएगा, रिस्पॉन्स यहाँ से यहाँ पे भेज दिया जाएगा और रिस्पॉन्स में उस फाइल की इंफॉर्मेशन होगी, या फिर यूआरएल भेज सकते हो या उस फाइल की सारी इंफॉर्मेशन भेज सकते हो एज अ जेसन, जिससे कि बाद में क्लाइंट उसको एक्सेस कर सके, ठीक है। अब क्या अप्रोचेस हो सकते हैं ये आप समझिए। हमारे पास मल्टीपल अप्रोचेस हो, तक, हो सकते हैं गाइस। पहला अप्रोच कि हम क्या करें, अपने सर्वर पे लोकली इमेज को स्टोर कर दें लोकल डिस्क में, ठीक है, जो हम लोग करते आए, मैंने बहुत बहुत बार किया, ठीक है। आपको वीडियो भी मिल जाएगी हमारे यूट्यूब चैनल पे जिसमें हम लोगों ने spring boot की हेल्प से अपने लोकल ही सर्वर पे पूरी पूरी इमेज को अपलोड करा दिया, पूरी पूरी मतलब आधी नहीं, पूरी इमेज को अपलोड करा दी। एक दूसरा अप्रोच होता है गाइस कि हम अपना सर्वर ना यूज़ करें, हम थर्ड पार्टी सर्विस यूज़ करें जो अपने सर्वर पे इमेज को स्टोर करेगी। जैसे फॉर एग्जांपल हम यूज़ कर सकते हैं ए डब्ल्यू एस का, ए डब्ल्यू एस का एस थ्री आपने सुना होगा, या फिर आ, हम लोग क्लाउड डिजिटल ओशियन का हम लोग यूज़ कर सकते हैं जैसे स्पेसेस है, या फिर हम लोग यूज़ कर सकते हैं सर्विस जैसे cloudinary है। तो इन सब सर्विसेज को हम लोग यूज़ कर सकते हैं। ये सास टाइप की सर्विस है, ठीक है। दैट मीन्स कि हमें ये ऐसी एपीआई प्रोवाइड करेंगी जिससे हम अपने spring boot से उन एपीआई को कॉल करें और हमारी इमेज जो है या फाइल जो है वो cloudinary के सर्वर पे या एस थ्री के सर्वर पे स्टोर हो जाएगी, यहाँ पे फाइल हमारी स्टोर होगी। So this is actually a pure location जहाँ पे हमारी फाइल स्टोर रहेगी, फाइल मीन्स इमेज हमारी स्टोर रहेगी। बात समझ में? एंड आप यहाँ से बहुत आसानी से अपने प्रोजेक्ट में इसको सर्व कर सकते हो, या यूआरएल मिल जाएगा, वो यूआरएल आप फ्रंट एंड को दे दो, फ्रंट एंड उसको सर्व कर पाएगा। बात समझ में आ रही है? तो हम प्रोसेस ये वाला फॉलो कर सकते हैं। दो अप्रोचेस कह सकते हैं हमारे पास यहाँ पे हैं, या तो हम अपने सर्वर पे स्टोर करें या तो हम किसी दूसरे सर्वर पे एज अ सर्विस यूज़ करें, दूसरे जो सर्विसेज हमें दूसरे लोग प्रोवाइड कर रहे हैं उन सर्विसेज को यूज़ करें और हमारा काम करें। तो I think आपको ये समझ में आ गया होगा कि एक्चुअली हम लोग कई तरीके से काम कर सकते हैं, लेकिन हम लोग ये वाला ये वाला अप्रोच ऑलरेडी कर चुके हैं भाई। कौन सा अप्रोच कर चुके हैं हम लोग? ये वाला अप्रोच ऑलरेडी कर चुके हैं। तो इस वीडियो में हम लोग क्या करते हैं, Cloudinary यूज़ करते हैं ये काम करने के लिए। ओके, सो अब बात आती है स्टार्ट कहाँ से करें, तो आपको सिंपली गूगल पे सर्च कर लेना है Cloudinary, ठीक है, क्योंकि हम लोग Cloudinary प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहे हैं। सिंपली सेम तरीके से आप S two S three use कर सकते हो ए डब्ल्यू एस का, एंड साथ ही साथ डिजिटल ओशन का स्पेसेस वगैरह यूज़ कर सकते हो। ऐसा करके बहुत सारे क्लाउड हैं जो आप वहाँ पे अपनी फाइल्स को स्टोर कर सकते हो। एक कह सकते हो वन ऑफ द सिंपलेस्ट है Cloudinary, ठीक है, एंड बहुत पावरफुल टूल है। आप देख सकते हो यहाँ पे ये Cloudinary की वेबसाइट है, तो आपको गूगल पे सर्च करना है Cloudinary, ये उनका होम पेज है, तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा the most powerful image and videos APIs, देख सकते हो भाई, ठीक है। एपीआई फर्स्ट बिजनेस रेडी, ठीक है, तो API first business trusted by 1.5 million developers, ठीक है। ये कोई पेड वीडियो नहीं है भाई, स्पॉन्सर वीडियो नहीं, बस मैं आपको सिखा रहा हूँ कि ये एक तरीका यूज़ कर सकते हो, ठीक है। प्राइसिंग आप देख लो तो प्राइसिंग में सिंपल है भाई, बहुत सिंपल है, फ्री में यूज़ कर सकते हो अपने के लिए, अपने लिए, ठीक है, नॉन कमर्शियल के लिए तो बिल्कुल यूज़ कर सकते हो। चलो भाई, अब बिना कोई पेड प्रमोशन के, क्योंकि प्रमोशन नहीं, प्रमोशनल वीडियो नहीं है, ठीक है। तो हमें क्या करना है, सिंपली आपको एक साइनअप कर लेना है गूगल से, या जिससे मर्जी उससे कर सकते हो भाई, आपकी अपनी मर्जी, ठीक है। अगर आप साइन अप विथ ईमेल करना चाह रहे हो तो ईमेल भी कर सकते हो, ठीक है। Sign up with Google, sign up with Google कर लोगे, देन उसके बाद आपको साइन इन कर लेना है विद गूगल। ठीक, मैंने कर लिया गूगल से, तो मैं बता रहा हूँ आप जिससे मर्जी उससे कर लीजिए। अगर आप एक्स्ट्रा इंटेलिजेंट हो, लेजेंड्स में आते हो, तो यहाँ पे ईमेल आईडी पासवर्ड डाल के कर लीजिए, ठीक है। देन हम लॉग इन विद गूगल कर लेंगे। जब आप लॉग इन विद गूगल करेंगे तो आपको यहाँ पे ये वाला डैशबोर्ड देखने को मिलेगा। कौन सा डैशबोर्ड? आई थिंक ये वाला डैशबोर्ड, यहाँ पे ये वाला डैशबोर्ड, ठीक है, कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। यहाँ पे सबसे पहले ही आपको दिखेगी प्रोडक्ट इन्वायरमेंट क्रेडेंशियल, तो प्रोडक्ट का नाम ये है, एपीआई ये है, एपीआई की ये है, एंड एपीआई सीक्रेट ये है। हमारा मत यूज़ करिएगा भाई, हमारा मत यूज़ करिएगा, आप अपना यूज़ करिएगा, ठीक है। तो जब आप यहाँ पे आओगे गेटिंग स्टार्टेड पे, तो आपको यहाँ पे कुछ कोड्स भी मिलेंगे। जैसे आप देख सकते हो, मैंने जूम किया तो आप देख सकते हो इन्होंने बता रखा है कि भैया सेटअप योर एनवायरनमेंट वर्क, और ये वाला तरीका यूज़ करो सेटअप करने के लिए। एंड अगर आप जावा यूज़ करो तो जावा में ये ये वाला तरीका यूज़ कर सकते हो, और अगर आप पीएचपी यूज़ कर रहे हो तो ये यूज़ कर सकते हो, एंड अलग अलग तरीके से आप काम कर सकते हो। बट हम लोग यूज़ कर रहे हैं जावा spring boot, तो हम जावा spring boot ये वाला तरीका फॉलो करेंगे। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। बट फाइल्स दिखेंगे कि हाँ भाई मैनेजर कहाँ है, तो आपको ये सब चीज़ दिख रही है। नीचे आप देखोगे तो यहाँ पे मीडिया एक्सप्लोरर है, इस पर क्लिक करिए, यहाँ पे आपको सारी मीडिया, सारी फाइल्स आपको दिखेंगी जो अपलोड होंगी, ये देखिए, ठीक है। कुछ यहाँ पे टेम्पलेट फाइल है, ये मैंने नहीं डाली है भाई, मेरा नया नया अकाउंट है एकदम फ्रेश, ठीक है, तो ये मैंने नहीं डाली, बट ये कुछ इमेजेस हैं, आप मैनुअली भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हो। यहाँ पे आप क्लिक करो, अपलोड बटन पे क्लिक कर लो यार, अपलोड बटन नहीं दिख रही तो इस तरह से देख लीजिए, ये रहा, अपलोड बटन पे क्लिक कर लीजिए, यहाँ पे कुछ ऐसा दिखेगा एंड यहाँ पे आप डायरेक्ट ब्राउज कर सकते हो, ठीक है। वेब एड्रेस डाल सकते हो, मतलब आपके पास लिंक है तो वो लिंक यहाँ पे चिपका सकते हो, चिपकाने मतलब पेस्ट करना भाई, ठीक है। एंड गूगल से इमेज सर्च, इमेज को सर्च कर सकते हो, नॉट गूगल, इनका खुद का I think search है। गूगल ड्राइव से डायरेक्टली आप लिंक कर सकते हो या ड्रॉप बॉक्स से भी आप कनेक्ट कर सकते हो, ठीक है। ये मैनुअल काम है, ठीक है, बट मैं मैनुअल नहीं करूँगा, हम लोग को तो प्रोग्रामिंग मतलब सारा काम प्रोग्रामिंग के थ्रू ही करना है। तो इसको सेटअप कैसे करेंगे, बस सिंपल देखिए, बहुत सिंपल है। हमारे पास ये रहा project, this is actually a project जो हमारे पास है, ये पूरा ई कॉमर्स का प्रोजेक्ट है, इलेक्ट्रॉनिक स्टोर ई कॉमर्स का प्रोजेक्ट है, जिसमें हम लोगों ने मतलब कह सकते हैं एपीआई पूरी बना रखी है, सारे कंट्रोल्स। आप अगर ये प्रोजेक्ट करना चाह रहे हो तो हमने पेड कोर्स में करा रखा है, आप Master Spring Boot का पेड कोर्स देख लो, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप जाकर के एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। उसमें सब चीज़ करा रखा है, कोर्स तो है, साथ साथ में प्रोजेक्ट भी कर रखा है। एंड इस फाइल में हम लोगों ने image upload किया था, देखो इस वाले प्रोजेक्ट में हम लोगों ने जो image upload किया था प्रोडक्ट इमेज, वो प्रोडक्ट इमेज हम लोगों ने अपलोड किया था लोकल स्टोरेज में। लोकल स्टोरेज मतलब सिंपल सी बात है, हम लोगों ने अपने लोकल डिस्क में लोकल सर्वर पे स्टोर किया था। दरमियान हम लोगों ने पहला वाला अप्रोच फॉलो किया था, ये वाला अप्रोच, ये वाला अप्रोच फॉलो किया था काम करने के लिए, ठीक है, ओके। सो यहाँ पे एक एपीआई भी आपको मिल जाएगी, ये देखिए प्रोडक्ट इमेज को अपलोड करने के लिए, देखिए प्रोडक्ट इमेज, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोडक्ट image upload कर सकते हो बिल्कुल, ठीक है, ओके। हम्म, ठीक है, यहाँ पे कुछ रोल वगैरह लगा रखा है क्या एडमिन का, चलो वो अलग बात है, ठीक है। ये जो एपीआई कॉल हो रही थी, ये एपीआई एक्चुअली स्टोर कर रही थी इमेज को लोकल डिस्क में। कहाँ पे? लोकल डिस्क में, बात समझिएगा, लोकल डिस्क में। हम अब यूज़ करना चाह रहे हैं अपना दूसरा वाला तरीका, अपना दूसरा वाला तरीका जो क्या करेगा, स्टोर करेगा सर्वर पे, क्लाउड, cloudinary के सर्वर पे। तो अब हमें क्या करना है, हम मिक्स नहीं करेंगे, हम अलग अलग ही अलग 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 ही रखेंगे, ठीक है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले डिपेंडेंसी लगानी है जिसकी हेल्प से हम एपीआई यूज़ कर पाएँ cloudinary की। तो हम आ जाएंगे cloudinary के ऑफिशियल यहाँ पे, और सिंपल हम क्या करेंगे यार, हमें आप देखोगे तो हम गेटिंग स्टार्टेड पे चलें क्या, ठीक है, हाँ गेटिंग स्टार्टेड पे जावा पे नहीं नहीं, एंड I think हम ओवरव्यू पे क्लिक करें क्या, नहीं प्रोग्रामिंग मीडिया पे क्लिक करते हैं। आपको प्रोग्रामिंग मीडिया पे क्लिक करना है, ठीक है। एक बार ये वाला डैशबोर्ड, ये जो बादल टाइप का बना है, इस पर क्लिक करते हैं, प्रोग्रामिंग मीडिया के लेफ्ट साइड में, हाँ ठीक है। तो आपको यहाँ पे आ जाएगा Cloudinary image and video technology platform, ठीक है। जैसे आप नीचे करोगे तो यहाँ पे आपको एसडीके मिलेंगे एंड आप इसको किसी भी मतलब किसी भी प्रोग्रामिंग या टेक्नोलॉजी के सा, साथ इसको यूज़ कर सकते हो। रिएक्ट फ्रंट एंड के लिए यूज़ करना चाहो फ्रंट एंड के लिए कर लो, Node JS, Angular, Python, PHP, jQuery, Vue JS, JavaScript, Kotlin, Java, बात समझ में, किसी के साथ भी इसको यूज़ कर सकते हो, बट हमारे लिए जावा है तो हम जावा पे क्लिक करेंगे। जावा पे क्लिक करेंगे तो आपको एकदम परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल नीचे आओगे नीचे आओगे नीचे आओगे तो आपको यहाँ पे देखिए डिपेंडेंसी दिखेगी। इस डिपेंडेंसी को सिंपली कॉपी करिए, ठीक है। और आइए अपने प्रोजेक्ट में चिपका दीजिए पॉम डॉट एक्सएमएल में, यहाँ पे आइए एंड ठीक है, डिपेंडेंसीज टैग के अंदर चिपका दीजिए, ठीक है। और हम क्या करेंगे, ये जो वर्जन है इस वर्जन को हटाएंगे, 1.3.3 ही यूज़ करेंगे। आप लेटेस्ट वर्जन यहाँ पे डाल सकते हो, ठीक है। एंड then हम अपना प्रोजेक्ट को बिल्ड कर लेंगे। मेवन बिल्ड, मेवन बिल्ड कहाँ गया भाई, चेंज करने पे मेवन बिल्ड आया नहीं हमारे पास, कोई बात नहीं। ये वाला देखिए मेवन बिल्ड अगर नहीं आएगा, ठीक है, नहीं आएगा तो आपको क्या करना है मैं बता रहा हूँ, ठीक है। ये वाला मेवन वाला आ, अच्छा नहीं दिख रहा है आपको, तो मैं हल्का क्या करता हूँ, ठीक है। अभी देखिए ये वाला रेड वाला मेवन वाला बटन दबाना है एंड जैसे मेवन वाला बटन दबाओगे तो ये वाला बॉक्स खुल जाएगा और यहाँ पे आपको एक रिफ्रेश की बटन दिखे, दिखेगी, जिसकी हेल्प से हम लोग रीलोड ऑल मेवन प्रोजेक्ट्स पे क्लिक करके सारे मेवन प्रोजेक्ट को रीलोड कर सकते हैं। और अभी हमारे पास एक ही प्रोजेक्ट ओपन है तो एक प्रोजेक्ट को ओपन, ये जो ओपेंड प्रोजेक्ट है वो हमारा रीलोड हो जाएगा। ओके, सो ये चीज़ हो जाएगा। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक बार इसको रीलोड हो जाएगा तो ये क्या कह रहा है, ये कुछ कह रहा है, दिक्कत कर रहा है, ठीक है। वर्जन का इशू आ रहा है आई थिंक, ठीक है, वर्जन इशू आ रहा है। तो हम लोग क्या करते हैं यार, ठीक है, आप एक बार गूगल पे चलते हैं, यहाँ पे सर्च करते हैं हम लोग Cloudinary, I think version issue आ रहा है, Cloudinary ऑफ मेवन डिपेंडेंसी, ठीक है। And cloud dot com dot Cloudinary Maven repository open हो जाएगी। And I think Cloudinary, Cloudinary यही है, कॉम डॉट Cloudinary, एक बार हम लोग, हाँ कॉम डॉट Cloudinary पहली वाली ही साइट है, यही है, यही वाली one point three point one point three three version I think core, okay हम लोग H T T P four use करेंगे, ठीक है, लेकिन version I think one point three three है, तो एक बार हम वही वाला देख लेते हैं यार, एच टी टी पी वाला, ये तो कोर लाइब्रेरी है, कोर लाइब्रेरी नहीं यूज़ करेंगे। आ जाते हैं यहाँ पे एंड आई थिंक ये वाली लाइब्रेरी है Cloudinary Apache four H T T P four point four library, हाँ इसको देखते हैं। ये वाली लाइब्रेरी उन्होंने बताई थी, वर्जन one point three three point zero है, तो हाँ एच टी टी फोर यही है, तो one point three three point zero dot zero या पॉइंट ज़ीरो कर देंगे, तो आई थिंक वर्जन का इशू होगा मे बी। तो हम लोग क्या करते हैं one point three three point zero कर देते हैं। वर्जन ही देखने में एक्चुअली वहाँ पे गया था, उसके अलावा मुझे कुछ नहीं करना था। अब एक बार, एक बार रीलोड कर लीजिए, ठीक है। तो कभी कभी वर्जन नहीं पता होता है, पुराना वर्जन लोग यूज़ कर रहे थे इसलिए प्रॉब्लम कर रहा था। आप देखिए आपका प्रोजेक्ट सिंक हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। मैंने रीलोड कर लिया, एग्जैक्टली आपका प्रोजेक्ट सिंक हो गया। जब आपका प्रोजेक्ट सिंक हो जाएगा उसके बाद आपको Cloudinary का ऑब्जेक्ट चाहिए होगा। आप देखो यहाँ पे आ जाते हैं भाई, मैं आपको दिखाता हूँ, Cloudinary का ऑब्जेक्ट चाहिए होगा।
Cloudinary का ऑब्जेक्ट चाहिए होगा जो आपको मिलेगा यहाँ पे कहीं, ये वाला ऑब्जेक्ट चाहिए होगा cloudinary का, ठीक है, जो जिसकी हेल्प से आप आ, कह सकते हो कॉन्फ़िगरेशन करोगे एंड then cloudinary का ऑब्जेक्ट यूज़ करोगे इमेज को अपलोड कराने के लिए, ठीक है। तो इन्होंने ये कह रहे हैं कि भाई cloudinary का ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लो ऐसे और पास कर दो यहाँ पे एक मैप। बट हम लोग spring boot यूज़ कर रहे हैं तो हम लोग कॉन्फ़िग में चलेंगे, राइट क्लिक करेंगे और एक नया कॉन्फ़िगरेशन क्लास बना लेंगे या एक नई बीन बनानी है, प्रोजेक्ट कॉन्फ़िग ओपन कर लो एंड यहीं पे एक नई बीन बना लो। बीन मतलब बजाने वाली मत, यहाँ पे स्प्रिंग बीन बनाएंगे हम लोग, ठीक है। तो उसको जूम कर लेते हैं, हम लिखेंगे पब्लिक एंड रिटर्न ये कर रहा होगा cloudinary ऑब्जेक्ट को, cloudinary को कॉम डॉट cloudinary से आ रहा होगा एंड गेट cloudinary, ठीक है। एंड ये एक्चुअली स्प्रिंग बीन होगी तो हम इसको एनोटेट कर देंगे एट द रेट बीन से। परफेक्ट। हम यहाँ से रिटर्न करेंगे न्यू cloudinary और हमें इस cloudinary के अंदर पास करना है कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। तो हम यहाँ पे आएंगे, लिखेंगे कॉन्फ़िग, ये कॉन्फ़िग हम लोग क्रिएट करेंगे, परेशान मत होइए, क्रिएट करेंगे कैसे। हम यहाँ बना लेंगे एक मैप जो कि स्ट्रिंग स्ट्रिंग होगा, या डायरेक्टली आप मैप भी बना सकते हो यार, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ठीक है, कोई ज़रूरी नहीं आप टाइप मत दो, टाइप का कोई मतलब ही नहीं, डायरेक्टली मैप बना लो। Map is equal to new hash map, hash map या जावा लेटेस्ट तरीका भी यूज़ कर सकते हो, मैप डॉट ऑफ वाला तरीका यूज़ कर सकते हो, या आप ऐसे बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं वाली बात तो नहीं है, ठीक है। हम लेंगे मैप डॉट पुट, पहली पहली जो की पुट करेंगे वो देखिए ऊपर से पहले जो की है कहाँ गई भाई, ठीक है, ये देखिए क्लाउड नेम एपीआई की एंड एपीआई सीक्रेट। पहले क्लाउड नेम चाहिए हमें, तो क्लाउड अंडरस्कोर नेम, यहाँ पे हम क्लाउड का नाम डाल देंगे, ठीक है, and then map dot put, then cloud की है कि एपीआई की है, एपीआई की, एपीआई अंडरस्कोर की, यहाँ पे हम एपीआई की डाल देंगे एंड मैप डॉट पुट, और यहाँ पे आप एपीआई सीक्रेट डाल देंगे। एपीआई सीक्रेट ही है क्या, लेट्स सी, ठीक है, तो एपीआई सीक्रेट है, ये वाला उठाएंगे एंड यहाँ पे डाल देंगे। बाकी सिक्योर्ड के लिए आप सिक्योर को ट्रू कर सकते हो, ठीक है, अगर आपको सिक्योर करना सिक्योर को ट्रू कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। मतलब आप और भी कॉन्फ़िगरेशन पास कर सकते हो यहाँ पे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सिक्योर एंड जावा का कॉन्फ़िगरेशन तो स्मॉल टी से ट्रू, ये कॉन्फ़िगरेशन आप यहाँ पे उठा के डाल डाल दीजिए, दैट मीन्स ये मैप यहाँ डाल दीजिए, चाहे आप उसका नाम कॉन्फ़िग कर दीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इसी का नाम हम क्या करते हैं बाद में कॉन्फ़िग कर देते हैं, चेंज करते हैं कॉन्फ़िग, ठीक है, कॉन्फ़िग हमने पास किया बस। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग जावा वाले हैं तो हम लोग इस बीन को डायरेक्टली इंजेक्ट कर सकते हैं कहीं भी, ऑटो कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी अपने आप से, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये मतलब ऑब्जेक्ट इसका बन के स्प्रिंग हमें प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। तो हमें बनी बनाई खिचड़ी मिल जाएगी, बस हमें स्प्रिंग से बोलना है हे स्प्रिंग मुझे दो खाना, स्प्रिंग में खाना प्रोवाइड कर देगा। चलो तो ये चीज़ हो गई। अब हमें एपीआई बनानी है या सर्विस एक बना लो यार, सर्विस अलग ही बना लो, कहो तो अलग ही बना दें, कहो तो उसी बना दें, ठीक है। तो मैं क्या करता हूँ, कॉन्फ़िग हो गया, एक नई क्लास ही बना लेंगे, चलो सर्विस ही बना लेते हैं, ठीक है, तो सर्विस में हम लोग एक राइट क्लिक करते हैं, यहाँ पे नई नई नया इंटरफेस बना देते हैं, नाम देते हैं cloudinary image service service and इसके पास एक मेथड डाल देते हैं पब्लिक, और ये रिटर्न कर रहा होगा एक मैप है अपलोड। ठीक है, अपलोड ये क्या कह रहा है भाई, और अच्छा अभी यूज़ करेंगे, काहे परेशान हो रहा है। एंड इसी की एक इम्प्लीमेंटेशन बनाते हैं, Cloudinary image service implementation, Cloudinary image service impl, ये इम्प्लीमेंट कर रहा होगा Cloudinary इमेज सर्विस को। एंड मेथड को हम ओवरराइट कर लेंगे एंड इसको बना देंगे एट द रेट सर्विस, जिसकी हेल्प से हम लोग इसको इंजेक्ट कर पाए। ठीक है, सर्विस बनाने का सिंपल मतलब होता है कि स्प्रिंग को पता रहेगा कि भैया हमें इस सर्विस का ऑब्जेक्ट बनाना है, तो ये कह सकते हैं कमांड दे दिया, जब ये क्लास स्कैन होगी, सर्विस लगा स्कैन होगी और अपने आप से खाना बना देगा स्प्रिंग कंटेनर, दैट मीन्स इसका ऑब्जेक्ट बना देगा स्प्रिंग कंटेनर। ठीक है, तो अब हमें यहाँ पे image upload का कोड लिखना है। ठीक है, तो हमें यहाँ पे इंजेक्ट करना है, कोड लिख सकते हो बिल्कुल, तो हम यहाँ पे इंजेक्ट कर देंगे। So let me inject which what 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 Cloudinary, क्योंकि हमें Cloudinary सर्विस यूज करनी है, तो let me inject Cloudinary. तो चाहे आप कंस्ट्रक्टर इंजेक्शन यूज़ कर लो, चाहे आप प्रॉपर्टी इंजेक्शन यूज़ कर लो, तो मैं सिंपली यहाँ पे ऑटो वायर लगा दूंगा, अपने आप से इंजेक्शन हो जाएगा। ठीक है, बस अब हम इसको यूज़ करेंगे। ठीक है, एक दो चीज़ और है, हम क्या करेंगे यहाँ पे ध्यान से देखिए, सिंपल अपलोड करना बहुत ईजी है। आप Cloudinary डॉट अपलोडर कॉल करो तो आपको अपलोडर का ऑब्जेक्ट रिटर्न कर देगा, और अपलोडर पे डॉट अपलोड कॉल कर लो, अपने आप से हमारा काम हो जाएगा। बट यहाँ पे आपको दो चीज़ पास करनी है, एक तो फाइल पास करनी है जो आपको अपलोड करनी है, दूसरा आपको मैप में ऑप्शन भी पास कर सकते हो। ठीक है, तो चलो यहाँ पे फाइल और मैप में ऑप्शन, बाकी आप इस पर क्लिक करके देख भी सकते हो, ये देखिए। ठीक है, ऑब्जेक्ट और मैप, ये देखिए ऑब्जेक्ट एंड मैप। बाकी डाउनलोड सोर्स कर दो तो आपको डॉक्यूमेंटेशन डाउनलोड हो जाएगी, जिसको आप पढ़ सकते हो कि एक्चुअली मैप जो है उसके अंदर क्या क्या कॉन्फ़िगरेशन, मतलब काफ़ी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। बट इसके अंदर तो डाउनलोड करने के बाद भी नहीं मिली <laughs> कोई बात नहीं, आ जाते हैं। ठीक है, सो अपलोड में हमें यहाँ फाइल पास करनी, बट फाइल तो हमारे पास है ही नहीं यार। अब क्या होगा, तो हम लोग क्या करते हैं, जब हम अपलोड वाला मेथड कॉल करेंगे उस समय फाइल पास कर देंगे यहाँ पे। तो हम सर्विस में आके यहाँ पे पैरामीटर भी डाल देते हैं, multi part file, multi part file, file यहाँ पे पास कर देंगे। एंड यहाँ पे भी हमको मल्टी पार्ट फाइल मिल जाएगी हमारे मेथड में, मल्टी पार्ट फाइल फाइल। ठीक है, अब हम इस फाइल से डेटा निकाल सकते हैं। हम कहेंगे फाइल डॉट गेट बाइट्स, तो हमें बाइट की एरे मिल जाएगी, उस फाइल, वो फाइल हमें बाइट के फॉर्मेट में मिल जाएगी। एंड यहाँ पे मैप हमें पास करना है, तो मैप हम बना के यहाँ पे पास कर सकते हैं, या फिर हम नया वाला सिंटेक्स यूज़ कर सकते हैं, मैप डॉट ऑफ वाला तरीका। ठीक है, तो इससे भी आप काम, काम कर सकते हो। और यहाँ पे कोई कॉन्फ़िगरेशन जैसे पब्लिक आईडी वगैरह पास करना तो पास कर सकते हो। अगर यूज़र आईडी को पब्लिक आईडी बनानी है तो आप पास कर सकते हो इमेज की पब्लिक आईडी। ठीक है, तो हमें आई थिंक एक्सेप्शन आएगी, तो हम क्या करते हैं एक्सेप्शन को ट्राई कैच कर लेते हैं, ठीक है। अगर कोई एक्सेप्शन आती है तो यहाँ से रन टाइम एक्सेप्शन आ जाएगी। हाँ, एंड एक्शन पास कर सकते हो यहाँ पे कि भैया इमेज अपलोडिंग फेल फेल, ठीक है। एंड, uh, uh, जो हमें इसका रिटर्न आउटपुट मिल रहा है डेटा, उस डेटा को हम डायरेक्टली हम यहाँ से रिटर्न कर देंगे डेटा, ठीक है। और इन केस अगर एक्सेप्शन आ जाती है तो उस केस में हम यहाँ पे नल रिटर्न कर सकते हैं, ठीक है। आई थिंक हाँ, थ्रो हो जाएगा तो फिर रिटर्न करने का मतलब क्या है, एरर आ जाएगी, ठीक है। चलो आई थिंक तगड़ा समझ गए होगे, ठीक है। तो बस अब हमें अपलोड वाला मेथड यूज़ करना है कंट्रोल के अंदर और हमारे सर्विस हमारा काम हो जाएगा। चलो भाई, तो हम लोग क्या करते हैं, एक कंट्रोलर क्रिएट कर लेते हैं। Let me create one controller, right click करते हैं और यहाँ पे क्लास पे जाते हैं, cloudinary image upload controller, ठीक है। और हम बता देते हैं यहाँ इसको रेस्ट कंट्रोलर, ठीक है। एंड हम कहेंगे ये चलेगा कब, रिक्वेस्ट मैपिंग, हम कहेंगे स्लैश प्रोडक्ट नहीं, या फिर हम कहते हैं cloudinary, cloudinary स्लैश अपलोड पे, ठीक है, cloudinary स्लैश अपलोड पे। बाकी इसकी स्पेलिंग गलत हो, गलत हो गई तो हम लोग क्या करते हैं, चलते हैं रिफैक्टर पे एंड यहाँ पे कर देते हैं cloudinary image upload, upload controller. नाम गाइस बड़ा हो बट मीनिंगफुल नाम होना चाहिए, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। एंड यहाँ पे एक मेथड बना लेते हैं जो एग्जीक्यूट होगा जब पोस्ट रिक्वेस्ट कोई करेगा, तो हम लिखेंगे पब्लिक रिस्पॉन्स में हम लोग रिस्पॉन्स एंटिटी जो कि मैप ही रिटर्न करेंगे हम लोग, एंड नाम होगा उसका अपलोड इमेज, एंड ये चलेगा पोस्ट पे। तो जैसे आप slash cloudinary slash upload fire up करोगे अपने आप से मेथड चल जाएगा, बट याद रखिएगा वो रिक्वेस्ट पोस्ट मेथड की होनी चाहिए, पोस्ट एच टी मेथड, ठीक है। चलो भाई, एंड हमें यहाँ पे ब्रैकेट में मिल जाएगा मल्टीपार्ट फाइल, लेकिन हम यूज़ करेंगे request param form as a form data भेजेंगे एंड हम पास करेंगे इमेज, ठीक है। और हमें ये कन्वर्ट होकर मिल जाएगा मल्टी पार्ट फाइल में, दैट्स इट, ठीक है। तो हमें जो डेटा भेजना है वो फॉर्म में भेजना है एंड उसका की जो इमेज की की होनी चाहिए वो इमेज होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे यूज़ करेंगे cloudinary service का, तो हम लिखेंगे private cloudinary image service, cloudinary image service को कर देते हैं ऑटो वायर, ऑटो वायर, ठीक है। एंड यहाँ पे हमें सर्विस को यूज़ करेंगे, हम लिखेंगे this dot cloudinary service dot upload और यहाँ पे फाइल हम पास कर देंगे। ये हमें रिटर्न कर देगा अपलोड मतलब डेटा, वही डेटा, एंड हम यहाँ से रिटर्न कर देंगे और new response entity, entity and data, साथ ही साथ में स्टेटस दैट मीन्स ओके, ठीक है। और अगर कोई दिक्कत आती है तब तो भैया यहाँ से एक्सेप्शन आ जाएगी। कौन सी एक्सेप्शन आ जाएगी देख लो, ये वाले एक्सेप्शन, रन टाइम एक्सेप्शन। यहाँ से आप अपनी कस्टम एक्सेप्शन बना के भी देख सकते हो, दे सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ओके, तो यार अब बारी आ गई, हम लोग इसको टेस्ट करें कि ये काम कर रहा है कि नहीं, क्या हमारी इमेज यहाँ तक पहुँच रही है। अगर पहुँच रही तो हमारा काम हो चुका है, ठीक है। तो इसको टेस्ट करने के लिए हमारे पास यहाँ पे अवेलेबल है पोस्टमैन, पोस्टमैन से टेस्ट कर लेंगे। बाद में अगर आप लोग कहोगे तो फ्रंट एंड इसका बना देंगे, अदरवाइज फिर आप लोग बनाइए, थोड़ा बहुत काम करिए, ठीक है। तो हम आते हैं यहाँ पे फाइल पे चलते हैं, न्यू पे चलते हैं और एक नई रिक्वेस्ट बना लेते हैं। कंट्रोल एन से भी कर सकते थे, कंट्रोल एन नहीं था ना, हाँ ठीक है। न्यू रिक्वेस्ट बन गया, एचटीटीपी रिक्वेस्ट। और को हम लोग पहले तो अपना एप्लीकेशन रन कर देते हैं यार, आ जाते हैं अपना एप्लीकेशन रन कर देते हैं, ठीक है। एक काम और करना है, हम लोगों ने सिक्योरिटी लगा रखी है तो हमें ये वाला यूआरएल पब्लिक करना है बताने के लिए, ये वाला यूआरएल पब्लिक करना है, बट पहले एरर दिखा दें फिर पब्लिक करेंगे। एरर दिखाना मेरी पुरानी आदत है, ठीक है, जिससे हम लोग, मैं आपको चीज़ें समझा पाऊँ, ठीक है। चलो भाई, तो एरर दिखाऊंगा फिर मैं क्या करूँगा आपको बताऊँगा कैसे सॉल्व करना। तो हम लिखेंगे H T T P H T T P H T T P slash colon slash slash local host colon, जो हमारा सर्वर चल रहा है नाइन जीरो नाइन जीरो पे चल रहा है, slash cloudinary cloudinary slash upload, ठीक है। सेंड कर देते हैं, ठीक है। I think get not supported है, पोस्ट पे क्लिक कर दें, ठीक है। सो आप देख सकते हो एक्सेस डिनाइड आ रहा है, full authentication required, that means ये वाला अभी यूआरएल एक्सेस डिनाइड है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं, एक तो लॉगिन कर सकते हैं, जेडब्ल्यू टोकन भेज सकते हैं, काम हो जाएगा, ठीक है। बट हम लोग क्या करते हैं, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं करते हैं और इसी वाले को कर देते हैं पब्लिक, इस वाले को कर देते हैं पब्लिक। तो आ जाते हैं सिक्योरिटी कॉन्फ़िगरेशन के अंदर एंड सिक्योरिटी कॉन्फ़िग के अंदर यहाँ पे देखो बहुत सारे यूआरएल पब्लिक है, देखिए लॉगिन पब्लिक है, इसी के बगल में ऐड कर देते हैं, ठीक है। बाकी ये कोड अगर आपको चाहिए तो आप कोर्स, कोर्स में मैंने सारा करा रखा है, एक बार ज़रूर चेकआउट करिए, ठीक है। ओके, सो एक बार हम लोग रीस्टार्ट कर लेते हैं, तो हमारा ये वाला यूआरएल पब्लिक हो जाएगा। That means अब इसको लॉगिन करने की ज़रूरत, मतलब इसको एक्सेस करने के लिए लॉगिन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सो वेट कर लेते हैं भाई, I think, चलो भाई ठीक है। अब हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पे आकर के एंड अब हम लोग यहाँ पे सेंड कर सकते हैं फाइल को, बट कह रहा है कि भाई मल्टी पार्ट, जो current request is not multi part request, तो हमने इमेज नहीं भेजी इसलिए एरर आ रही है। चलो भाई ठीक है, तो हम कहेंगे बॉडी में चलते हैं, फॉर्म डेटा में चलते हैं। आपको जेसन नहीं भेजना है क्योंकि इमेज भेजना है फॉर्म में, ठीक है, फॉर्म डेटा में। तो हम लगाएंगे यहाँ पे की फॉर्म डेटा में, फॉर्म डेटा में की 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 ऐड करेंगे, की देंगे इमेज, ठीक है। और वैल्यू जो होगी वो इमेज होगी भाई, यहाँ पे क्लिक करोगे तो एक टेक्स्ट और फाइल का ऑप्शन आएगा, इसको फाइल चूज़ कर लेगा। अब यहाँ से आप फाइल चूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो कोई फोटो हम चूज़ कर लेते हैं और थंबनेल वगैरह बनाते रहते हैं, तो इसी में से लाइव वाला थंबनेल ये चूज़ कर लेते हैं, ठीक है। ओके कर लेते हैं, अब सेंड करते हैं, ठीक है।
सो, मैंने सेंड कर दिया, थोड़ा सा टाइम ले रहा है आई थिंक, एंड कुछ एरर आ गया, आप देख सकते हो यहाँ पे, ये कह रहा है रन टाइम एरर आ रही है, कह रहा है cloud name is disabled. Okay, so actually problem ये हो गई कि हम लोगों ने यहाँ कॉन्फ़िगरेशन तो बनाई बट हम लोगों ने डिटेल नहीं भरी है। देखिए क्लाउड नेम नहीं डाल रखा, एपीआई की नहीं डाल रखा, सीक्रेट नहीं की नहीं डाल रखा। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट इसको अपने की से बदल देता हूँ एंड then हम लोग फिर से टेस्टिंग करते हैं। डालना क्या है यहाँ पे, आप देखिए यहाँ पे आइए और जैसे ही आप क्लिक करेंगे मीडिया पे, ये देखिए डैशबोर्ड पे आपको ये तीनों चीज़ें यहाँ पे मिल जाएंगी। आप यहाँ पे देख सकते हो क्लाउड का नाम, इसको कॉपी कर लो, क्लाउड का नाम चिपका दो यार यहाँ पे, एपीआई की कॉपी कर लो, पेस्ट कर दो यहाँ पे, एंड एपीआई सीक्रेट भी कॉपी कर लो। मैं दिखाऊंगा नहीं सीक्रेट, दो आप यूज़ करिए, बनिए साड़ा, ठीक है। एक बार हम रिस्टार्ट कर लेंगे उसके बाद बस, ठीक है। अब आते हैं, और पहले रिस्टार्ट हो जाने दो यार पूरा, ठीक है। सो ये एरर नहीं है, ये एक्चुअली हम लोग की वजह से आ रही है एक्सेप्शन, <laughs> ठीक है। तो हम सेंड पे क्लिक करेंगे एंड आपको कुछ बढ़िया चीज़ देखने को मिलेगी। I think हो जाना चाहिए, अपलोड होना चाहिए, क्योंकि हम लोगों ने कहीं गलत नहीं किया कुछ। ये या, या, या कांग्रेचुलेशन, अपलोड हो चुका भाई। देखो आपको इतना डेटा मिल रहा है जिसके फॉर्मेट में वापस सिग्नेचर, फॉर्मेट, फॉर्मेट पीएनजी था, रिसोर्स टाइप इमेज है और सिक्योर यूआरएल। ये एक्चुअली आपको सिक्योर यूआरएल दे रहा है। क्या हम इसको एक्सेस कर सकते हैं? मैंने क्लिक किया, ये देखिए यूआरएल एक्सेस हो रहा है, परफेक्ट। ये सिक्योर यूआरएल है, पता नहीं कैसा सिक्योर जब एक्सेस हो जा रहा है, ठीक है। सो अब हम लोग वापस आते हैं। बाकी ये दे रहा है क्रिएटेड एट, कब क्रिएट हुआ है, एसेट आईडी, ये आपकी एसेट आईडी है, एस वर्जन आईडी है, टाइप अपलोड है, वर्जन भी दे रहा है ये, और यूआरएल भी दे रहा है। इसकी हेल्प से आप एक्सेस कर सकते हो अपने इमेज को। बहुत सारी, ये देखिए पब्लिक आईडी है, जे ए एक्स है, ये जे ए एक्स से ही ये इमेज एक्चुअली बना रहा है, ये देखिए, ठीक है। तो पब्लिक आईडी हमारे पास आ रही, फोल्डर अभी नहीं बता बना रखा है, ओरिजिनल फाइल का नाम फाइल है, एपीआई की भी दिखा रहा है, बाइट्स वगैरह सब दिखा रहा है, और ये आपके बैकएंड पे भी मिल रहा है डेटा। ये डेटा आपको मिल रहा है कहाँ पे, ये देखिए यहाँ डेटा मिल रहा है, एंड आप बाकी आप सर्विस में भी डेटा मिल रहा है। प्रोजेक्ट सर्विस कहाँ पे, हाँ, प्रोजेक्ट सर्विस मतलब हमारी ये वाली सर्विस ये रहे, यहाँ पे भी आपको डेटा मिल जा रहा है। तो जब इतना डेटा मिल रहा है, यूआरएल मिल रहा है, तो बस आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको यूज़र आईडी के साथ, यूज़र के साथ आपको cloudinary इमेज यूआरएल अटैच करना है, सेव करना है, बस एसोसिएट करना है, सेव करना है, बस। यूज़र के साथ वो वाला यूआरएल सेव कर दीजिए। कौन सा यूआरएल, यहाँ पे ये वाला यूआरएल, सिक्योर यूआरएल, ये सिक्योर्ड यूआरएल और ये वाला यूआरएल, ठीक है, सेव कर दीजिए। बस जब यूज़र का डेटा वापस जाएगा तो वो यूआरएल भी चला जाएगा और फ्रंट एंड वाला बंदा उसको देख लेगा, बात खत्म। इवन कोई ज़रूरी नहीं सिर्फ यूआरएल ही आप अटैच करो, आप पब्लिक आईडी भी सेव कर सकते हो। किसके साथ, इमेज यूआरएल के साथ आप पब्लिक आईडी अपने डेटाबेस में डाल सकते हो।
ठीक है। और, और भी चीज़ डाल सकते हो। एक दो चीज़ और है भाई, आप कॉन्फ़िगरेशन में भी पब्लिक आईडी यहाँ पे दे सकते थे, ठीक है, पब्लिक आईडी वगैरह देख सकते हो। बाकी आप कॉन्फ़िगरेशन देख सकते हो क्या क्या पास कर सकते हो कॉन्फ़िगरेशन। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ अपलोड में, अपलोड के केस में, ठीक है। सो सैम्पल प्रोजेक्ट वगैरह मैंने मुझे दे रखा है। बाकी आप देख सकते हो यहाँ पे जावा इमेज वीडियो अपलोड पे क्लिक करिए, थोड़ा सा और इसके बारे में कॉन्फ़िगरेशन पढ़िए, ठीक है। तो ये सारा डेटा मिल रहा है हमें, ठीक है। बाकी आप ट्रांसफॉर्म भी कर सकते हो, मतलब इमेज को चेंज वगैरह भी कर सकते हो एपीआई को यूज़ करके। एंड then एक कह सकते हो कि यार एक हम अलग से यूआरएल बना सकते हैं spring boot में, जिसमें हम ट्रांसफॉर्म करके देन डेटा वापस भेज दें, ऐसा भी कर सकते हैं, ठीक है। वो यूआरएल हमारा सिक्योर भी रहेगा, ठीक है। ऐसा भी कर सकते हैं, किसी को ये भी नहीं पता चलेगा कि आपने कहाँ पे सेव किया इमेज, क्योंकि वो यूआरएल हम लोग बनाएंगे, वो यूआरएल हम रिक्वेस्ट करेंगे, वो यूआरएल, उस यूआरएल को हम रिक्वेस्ट करेंगे सर्वर से, लेकिन जब डेटा आ जाएगा तो डेटा को हम भेजेंगे एज अ रिस्पॉन्स अपने सर्वर से, ठीक है। बट हम Cloudinary के सर्वर से डेटा ले रहे होंगे, ठीक है। सो I think समझ में बस यही है, बस यही है हमारा काम। बाकी ये काम कर लीजिएगा, जब डेटा इमेज अपलोड हो जाए तो आप यहाँ पे यूज़र के साथ इसकी इमेज यूआरएल और पब्लिक आईडी या जो भी डेटा आ रहा है उसमें से जो भी आपको रखना है वो रख लीजिए। आप लोग कहोगे सर यूज़र आईडी कहाँ मिलेगी, तो यूज़र आईडी बिल्कुल आप ले सकते हो, आप कंट्रोलर से ही, जैसे आपने कंट्रोलर क्रिएट किया, यहाँ पे भी, यहाँ पे आप कोई इमेज मिल रही, साथ ही साथ में आप स्लैश करके यहाँ पे यूज़र आईडी भी ले सकते हो कि भैया किस यूज़र या प्रोडक्ट आईडी, प्रोडक्ट है तो प्रोडक्ट आईडी, यूज़र होता तो यूज़र आईडी, बात समझ में आ रही। तो आप यहाँ पे यूज़र आईडी ले सकते हो, या जो बंदा लॉगिन है करंट यूज़र निकाल लो, करंट यूज़र से अच्छा ये तो प्रोडक्ट इमेज है ना, प्रोडक्ट इमेज है तो फिर प्रोडक्ट आईडी, प्रोडक्ट आईडी यहाँ पे आप ले लीजिए, किस प्रोडक्ट की इमेज है दैट विल बी देयर. यहाँ पे आप स्लैश लगाइए और आप यहाँ पे प्रोडक्ट आईडी ले लीजिए, स्लैश प्रोडक्ट आईडी, ठीक है, प्रोडक्ट आईडी आपको मिल जाएगी। देन अब आप, क्योंकि ये प्रोडक्ट इमेज है तो आपको यहाँ पे यूज़र को नहीं बल्कि प्रोडक्ट को, प्रोडक्ट में आपको Cloudinary इमेज अटैच करना है। बस एक फील्ड बना लीजिए अपने, अपने प्रोडक्ट के अंदर, बस Cloudinary इमेज यूआरएल। अगर इमेज यूआरएल ना है दैट मीन्स Cloudinary पे इमेज नहीं है, हो सकता है उसके लोकल में इमेज हो, और Cloudinary इमेज यूआरएल नहीं है इसका मतलब उसकी इमेज Cloudinary पे स्टोर है। सो आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। बाकी यार अगर आपको ये प्रोजेक्ट करना है जो मैंने यहाँ पे करा रखा है, बहुत सारी एपीआईज बना रखी हैं। इवन अगर आप देखोगे इतनी एपीआईज हम लोगों ने बना रखी है। एक बार मैं आपको स्वैगर, हाँ, local host colon nine zero nine zero slash swagger U I slash index dot H T M L, ठीक है, ये देखिए इतनी एपीआईज हम लोगों ने बना रखी है। ऑथ कंट्रोलर है, cart controller, category controller, cloud image controller, ये तो अभी बना रखा है, बनाया हमने, home controller, order, product, user, तो हम लोग इसमें सब मैनेज करें, कैटेगरी, प्रोडक्ट, ऑर्डर, यूज़र, हर चीज़ मैनेज कर रहे हैं। इवन ऑथेंटिकेशन, ऑथेंटिकेशन के लिए भी हमने एपीआईज बना रखी है, even sign in with Google वगैरह कर रखा है। तो अगर आपको ये कोर्स चेक करना है तो चेकआउट कर सकते हो यार, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। पूरा spring boot कवर किया हम लोगों ने, देन उसके साथ हम लोगों ने प्रोजेक्ट भी कवर कर रखा है।
ओके, इस तरह से इस तरह की नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलते हैं। और अगर आपने सपोर्ट नहीं किया तो यार फ्री कंटेंट भी लाते रहते हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दिए। मिलते हैं इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।